दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप 2024 में Bihar Board से 11th में अपना नामांकन लेना चाहते हैं लेकिन अभी तक आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो इसका जो लास्ट डेट है वो कब तक रखा गया है, यानी कि कब तक आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया चलेगा। अगर यहाँ पर आप लोगों का डेट समाप्त हो जाता है तो यहाँ पर आप लोगों को डेट मिलेगा फिर से या नहीं मिलेगा, उसका भी जानकारी बताएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको Bihar Board 11th Admission 2024 से जुड़ी सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है। उसके बाद सर्च बार में सर्च करना है Online Helps dot in. जैसे ही Online Helps dot in लिख करके सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार से Online Helps dot in का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहां पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा 11th में नामांकन के लिए ऐसे करें ऑनलाइन आवेदन का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज का भी डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद यहां पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहां पर आप देखेंगे 11th Admission 2024 से जुड़ी सारी जानकारी को हम यहां पर बता दिए हैं, तो यहां पर आ करके आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यहां पर आप देखेंगे तो इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी वो 11 अप्रैल 2024 को शुरू की गई थी। इसका जो लास्ट डेट है वो 20 अप्रैल 2024 तक रखा गया है, यानी कि कल तक आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप कहेंगे कि इसका लास्ट डेट जो अभी 20/4/2024 तक रखा गया है, ये अभी यहाँ पर जो है 20 अप्रैल 2024 तक है, तो बाद में इसे बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो आप लोगों का डेट बढ़ाने की चांस है वो 90.99% यहाँ पर आप लोगों का चांस है कि डेट बढ़ेगा। मतलब कि यहाँ पर अगर अभी तक आप ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो यहाँ पर अभी आपको 20 अप्रैल 2024 तक ही मौका दिया गया है। लेकिन इस बीच भी अगर आप ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से मौका दिया जाएगा। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन का जो डेट है वो कम से कम यहाँ पर आप लोगों का एक सप्ताह के लिए फिर से बढ़ाया जाएगा और इसका जो लास्ट डेट होने वाला है वो यहाँ पर बढ़ा करके कम से कम आप लोगों को 25 अप्रैल 2024 तक का मौका दिया जाएगा। लेकिन इसके लिए अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है कि इसका जो डेट है वो 100% बढ़ेगा। लेकिन जैसे ही इसका कल समाप्त हो जाएगा डेट, उसके बाद इसके लिए ऑफिशियल अपडेट आ जाएगी और उसके बाद आप लोगों को जानकारी दे दिया जाएगा कि इसका डेट जो है वो बढ़ चुका है। अब चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसका डेट बढ़ेगा तो आपको कैसे मालूम पड़ेगा। तो देखिए उसके लिए आपको इसी वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर जो अभी ऑनलाइन अप्लाई लास्ट डेट जो 20 अप्रैल 2024 दिखाया जा रहा है, जैसे इस डेट को बढ़ा दिया जाएगा, यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ पर जो भी डेट बढ़ा करके यहाँ पर न्यू डेट आएगा उसकी जानकारी यहाँ पर ही आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर आकर के आप चेक कर सकते हैं कि इसका जो लास्ट डेट है वो बढ़ा है या नहीं बढ़ा है। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसको लेकर के संपूर्ण जानकारी बताया गया है। यहाँ पर आकर के पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आकर के ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक यहीं पर दिया गया है। साथ ही साथ ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है उसके ऊपर हम वीडियो बना करके जानकारी दे चुके हैं, उसका भी लिंक यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आकर के पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बिहार 11th Admission 2024 के लास्ट डेट के रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी बता दिए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही हमारे व्हाट्सअप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सअप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।